हेलो नमस्ते दोस्तों, Anirudh Academy में आपका स्वागत है। या दोस्तों आपको हिस्ट्री एकदम बेसिक से पढ़नी है तो मैंने प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। हम दोस्तों पढ़ रहे थे हिस्ट्री 2350 से 1750 बीसी तक हम लोग पढ़ चुके हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन। फिर हमने आर्यन एज, जिसको वैदिक एज भी कहते हैं, वो हमने कवर की 1500 से 600 बीसी तक। 600 बीसी में हमें बदलाव का युग देखने को मिलता है। एक तो रिलीजियस ट्रांसफॉर्मेशन, उसी प्रकार से महाजनपद भी बन चुके थे, 16 राज्य बन चुके थे, उनको भी हमने पढ़ लिया है। मैंने आपको बताया था रिलीजियस चेंजेस में 500 प्लस आइडियोलॉजी देखने को मिलती थी उस टाइम पर, लेकिन मेजर दो ही थी, बुद्धिज्म और jainism. बुद्धिज्म को हमने पढ़ लिया है, अब हम पढ़ेंगे jainism को। jainism की बात करें दोस्तों, हमारे पास jainism के ओरिजिन के एविडेंस हैं, वो महावीर जी से मिलते हैं। jainism में जो जैनी लोग हैं वो ये नहीं मानते कि महावीर जी से jainism की शुरुआत हुई है, वो ये मानते हैं कि महावीर हमारे रियल फाउंडर थे jainism के, लेकिन he was not the founder of the Jainism. वो बोलते हैं कि वो हमारे महावीर जी हैं, वो लास्ट तीर्थंकर हैं, 24वें तीर्थंकर मानते हैं। वो ये भी बोलते हैं हमारे यहाँ 24 तीर्थंकर थे। दोस्तों तीर्थंकर का मतलब होता है पथ फाउंडर, जो आपको रास्ता दिखाए। पहले जो थे वो ऋषभदेव थे, दूसरे वाले अजितनाथ थे और तीसरे वाले संभवनाथ थे। सारे याद करने की ज़रूरत नहीं है, शुरुआत के तीन और लास्ट के दो ही पूछते हैं एग्जाम में। तेईसवें तीर्थंकर पार्श्वनाथ थे। उनके पिता अश्वसेन काशी के रूलर हुआ करते थे। उन्होंने चार सिद्धांत दिए थे पार्श्वनाथ ने। कभी झूठ मत बोलो, हिंसा ना करो, चोरी ना करो और संपत्ति का अधिग्रहण मत करो। प्रॉपर्टी होगी ही नहीं दोस्तों तो कुछ लफड़ा ही नहीं होगा। आप एक को दो रुपया तभी तो करते हो जब आपको अधिग्रहण का बड़ा क्रेज होता है। आगे दोस्तों हम jainism की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए पढ़ेंगे। या दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।